दोस्तों नमस्कार, Success Educator के यूट्यूब चैनल पे आप सभी लोगों का स्वागत है। इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं JOA 939 पोस्ट कोड के बारे में, जो आपकी अफवाहें चल रही हैं। मैं इन बातों को अफवाहें इसलिए बोल रहा हूं, ये अफवाहें ही हैं। देखिए दोस्तों, अभी आप देख रहे हैं कुछ यूट्यूब चैनल जो हैं, मैं नाम नहीं लूँगा, आप समझदार हैं, ठीक है, लेकिन एक चैनल का नाम ज़रूर लूँगा मैं, हिमाचल दस्तक टीवी। हिमाचल दस्तक टीवी जो है एक ऐसा चैनल बन चुका है जो कि सिर्फ टीआरपी के लिए काम करता है। आप नोटिस करेंगे, जब पहले एक मोहतरमा थी इस चैनल पे जो JOA 817 पोस्ट कोड के बारे में काफ़ी सारी जो है न्यूज़ को बता रही थी कि आपकी सुनवाई में ये होने वाला है, आपकी रिपोर्ट यहाँ पे पहुँच चुकी है। उन मोहतरमा को ये नहीं मालूम था कि सुप्रीम कोर्ट की डेट, एग्जैक्ट डेट क्या है। अगर आप प्रीवियस वीडियोस देख लें उनके चैनल पे तो आपको मालूम पड़ जाएगा। लेकिन उन चैनल को प्रमोट करने का हमारे और भी महानुभवी यूट्यूबर हैं जो उनकी वीडियो जो है रिकॉर्ड करके अपने चैनल पे डाल रहे हैं। खुद का कंटेंट नहीं बनाएंगे, लेकिन किसी दूसरे का वीडियो चेप के जो है अपने यूट्यूब चैनल के व्यूज़ ज़रूर बढ़ाएंगे, राइट। भाई बुरा लगता है, बुरा लगना चाहिए, क्योंकि आप बुरा काम कर रहे हो, गलत काम है। किसी की वीडियो को जो है आप कॉपी कर रहे हो। इवन मेरी एक वीडियो को कॉपी किया गया किसी के द्वारा, तो ये अच्छी बात नहीं है, पहली बात तो ये। लेकिन दूसरी बात अभी मैं जो मैं करने वाला हूँ, ये इन अफवाहों पे आप ध्यान मत दो गाइस। जो आप 939 की बात कर रहे हो, डीसी मंडी ने ये बोला वो बोला, क्या ऑथेंटिक सोर्स है हिमाचल दस्तक के पास? उनसे अच्छे काफ़ी जो है पत्रकार हैं, न्यूज़ एजेंसीज़ हैं, जैसे आपका दिव्य हिमाचल है, पंजाब केसरी हिमाचल से जो है लाइफ टाइम टीवी है, और भी कई सारे जो है चैनल हैं जो कि एक अच्छे जो है जर्नलिज़म को दिखाते हैं। लेकिन जब मैंने इनका यूट्यूब चैनल, जो आपका Facebook Page रहता है, वहाँ पे मैंने सर्च किया और इनके जो मैंने फॉलोअर्स देखे, तो वहीं से मैंने अंदाज़ा लगा लिया कि ये किस चीज़ पे काम करते हैं एग्जैक्टली। तो ये guys TRP television rating points पे ही काम करते हैं, तो इनकी बातों पे बिल्कुल मत आइएगा, ठीक है। और दूसरी बात मैं यहाँ पे बता दूँ, ये पेपर कैंसिल नहीं होने वाला है, और अगर ये पेपर कैंसिल होता है तो आप इसी वीडियो के आज जो है कमेंट सेक्शन में आप जो भी आपके मन में आए वो लिख सकते हैं, बुरा लगेगा कि स्टूडेंट को जो चाहते हैं जो एग्ज़ाम है ये कैंसिल हो। देखिए, आप अपने आप के अंदर झांक के देखिए जो बच्चों ने मेहनत करके रखी हुई है, ठीक है। मैं ये नहीं बोलता कि इस पेपर में मास लीकेज नहीं हो सकती, वो काम पुलिस कर रही है। जब तक उसकी रिपोर्ट नहीं आती सामने तब तक आप कुछ भी नहीं बोल सकते। अगर सात आठ स्टूडेंट का नाम ही आया है तब भी आप कुछ स्टूडेंट यहाँ पे ये बोलेंगे कि ये पेपर लीक होना चाहिए क्योंकि उनके मार्क्स जो हैं इस एग्जामिनेशन में अच्छे नहीं आए हैं। क्या इंसान आज के टाइम में इतना स्वार्थी हो चुका है गाइस कि आपका पेपर अगर अच्छा नहीं हुआ और दूसरे का एग्ज़ाम जो है उसने अपनी कड़ी मेहनत से अच्छा एग्ज़ाम जो है अच्छा अटेम्प्ट करके अच्छे मार्क्स जो है गेन किए हैं और इसमें जो है उस कैंडिडेट की क्या गलती है, मेरे को ये बताइए। आपके अगर मार्क्स कम आए हैं तो इस बात को आपको एडमिट करना चाहिए कि आपकी कहीं ना कहीं गलत गलती रही है, कहीं ना कहीं जो है आपकी तैयारी में कमी रही है, चाहे वो टाइम मैनेजमेंट हो, चाहे वो जो है आपकी पढ़ाई में जो है कमी रही होगी। तो इस चीज़ को जो है अपने अंदर झांक के देखिए, इतना स्वार्थी मत बनिए कि आपका एग्जामिनेशन अगर अच्छा नहीं हुआ है तो आप दूसरे कैंडिडेट के जो है उसका करियर को जो है उस पर हाथ उठाइए। तो इन सब बातों को देखते हुए देखिए, ये जो भी 939 के बारे में पोस्ट करते हैं वीडियोस, आपने बिल्कुल भी जो है इन पे ध्यान नहीं देना है जब तक ऑफिशियल चैनल कोई जो है यहाँ पे नहीं बोलता है इस बात को। कई स्टूडेंट को मेरी बात यहाँ पे कड़वी लग रही होगी, लगनी भी चाहिए, ठीक है, लेकिन सच बात जो है कड़वी ज़रूर होती है, ये याद रखना। और जो मेरी इस बात से सहमत हैं वो बता सकते हैं, लेकिन एज़ पर माई जो है मेरी जो एनालिसिस है उसके अकॉर्डिंग अभी तक पेपर कैंसिल होने के कोई चांसेस नहीं लग रहे हैं, ठीक है। जब तक रिपोर्ट नहीं आती पुलिस की और बोर्ड जो है इस बात को जो है पूरा सभी के सामने ऑफिशियली नहीं बताता तब तक जो है इस पर कुछ कहा नहीं जा सकता। लेकिन काफ़ी लोग चाहते हैं कि पेपर कैंसिल हो जिनके मार्क्स अच्छे नहीं हैं, और ये जो है मैं यहाँ पे कहना चाहता हूँ। लेकिन इन बातों में जो है आप विश्वास मत करिए। जिन भी स्टूडेंट ने अच्छे मार्क्स गेन किए हैं अपनी मेहनत के बल पे, वो जो है बिल्कुल भी डिमोटिवेट यहाँ पे फील ना करें, ये एग्जामिनेशन कैंसिल नहीं होगा, राइट। बाकी दोस्तों यही था इस वीडियो में आप लोगों के साथ कुछ बातें शेयर करनी थी। आप मेरी बातों से एग्री करते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, अदरवाइज़ नहीं भी एग्री करते हैं तो भी आप कुछ भी आप अपनी राय वहाँ पे दे सकते हैं, क्योंकि तो सभी का इंडिविजुअल राइट है, वो जो भी चाहे वो बोल सकता है, ठीक है। जो भी आपकी राय है वो आप मेंशन आउट कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में। हम मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।